बस कुछ घंटों पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने तीसरे टर्म के पहले विदेशी दौरे पर रवाना हो चुके हैं। भारतीय समय के मुताबिक देर रात तक वो इटली पहुंचेंगे और वहां Group of Seven यानी कि G7 summit में वो हिस्सा लेंगे। इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी के निमंत्रण पर पीएम मोदी वहां जा रहे हैं। दक्षिणी इटली के अपुलिया में आयोजित G7 शिखर सम्मेलन में मोदी भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। माना जा रहा है कि G7 के एजेंडे में चीन का नंबर सबसे ऊपर है, यानी कि जब तक मोदी मेलोनी के साथ वर्ल्ड लीडर्स इटली में रहेंगे तब तक ये सब मिलकर जिनपिंग को चूड़ियां पहना देंगे।
G7 के मंच पर मोदी और मेलोनी को देखकर सबसे ज्यादा टेंशन जिनपिंग को होगी। असल में इन दोनों नेताओं ने चीन से सीधी टक्कर ली है। इस बार G7 के मंच पर भारत सहित 8 महाशक्तियां होंगी और यहां चीन के खिलाफ बड़ा ऐलान हो सकता है। सबसे पहले G7 से आई आज की तस्वीरें देखिए। पीएम मोदी के पहुंचने से पहले आज G7 की बैठक शुरू हो गई। इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने आज वहां अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden, British PM Rishi Sunak, France के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों, जापान के पीएम फुमियो किशिदा और कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो का स्वागत किया। खास बात यह रही कि मेलोनी ने यूरोपियन कमीशन की प्रेसिडेंट और जर्मनी के चांसलर का स्वागत नमस्ते से किया। इटली के अपुलिया में एक लग्जरी रिजॉर्ट में आज इस शिखर सम्मेलन की शुरुआत हुई और यह 15 जून तक जारी रहेगी। मेजबान जॉर्जिया मेलोनी ने आज इस G7 का एजेंडा साफ कर दिया और इसमें भी इशारा चीन की तरफ ही रहा। G7 का फोकस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऊर्जा, अफ्रीका और भूमध्य सागर पर होगा। यूक्रेन युद्ध और इजरायल हमास संघर्ष पर भी G7 में चर्चा होगी। इटली एक साल तक G7 का प्रेसिडेंट रहेगा और इस दौरान इंडो पैसिफिक पर खास ध्यान दिया जाएगा। सीधे सीधे नहीं बताया गया है, लेकिन यहाँ चीन और पश्चिमी देशों के बीच चल रहा टकराव भी मुद्दा जरूर बनेगा। इसीलिए G7 में भारत की चर्चा महत्वपूर्ण होगी। पीएम मोदी लगातार तीसरी बार पीएम बने हैं और यह उनकी पहली विदेश यात्रा है जिसमें वो दुनिया के बड़े नेताओं के साथ महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा कर सकते हैं।
It is an important visit, and firstly, it is an opportunity for the Prime Minister to play an important role in one of the global platforms. It also marks continuity because he had participated in the G7 summit last year. It gives an opportunity to the Prime Minister to also follow up on some of the key issues that we had in the G20 presidency, which he had chaired last year.
G7 summit के दौरान पीएम मोदी और जॉर्जिया मेलोनी के बीच द्विपक्षीय बैठक हो सकती है और ये दोनों देश चीन के खिलाफ अपने एक्शन को लेकर चर्चा में रहे हैं।
भारत ने चीन को सीमा पर तनाव से लेकर मोबाइल ऐप बैन करके जवाब दिया है, तो इटली वो देश है जो चीन के महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से खुद को बाहर कर चुका है। G7 को अक्सर पश्चिमी देशों के क्लब के रूप में देखा जाता है। भारत इस समय दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, G7 का सदस्य नहीं है। हालांकि भारत को पिछले कई बैठकों में विशेष आमंत्रित सदस्य के तौर पर बुलाया जाता है। पीएम मोदी लगातार पांचवी बार G7 summit में शामिल हो रहे हैं।
And it's an invitation to Prime Minister from the Italian Prime Minister, and India has been selected as a partner for the G7 summit. In fact, if I'm not mistaken, India is the only Asian country to be selected as a partner. So it is an opportunity also to speak on some of the issues which are very important to the global south. So issues like food security, energy, clean technologies, AI and other aspects, they will definitely be an important agenda item here for the Prime Minister to share his views and thoughts.
अक्सर ऐसे समिट में आए नेता एक दूसरे के साथ मुलाकात करते हैं। यहां प्रधानमंत्री मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के बीच भी मीटिंग हो सकती है। दूसरे नेताओं के साथ भी मुलाकात हो सकती है। हालांकि कनाडा में पिछले कुछ दिनों से भारत विरोधी एजेंडा चल रहा है और कनाडा के पीएम के साथ मोदी की मीटिंग को लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई है। Bureau report, Zee Media.
G7 के मंच पर पीएम मोदी सबसे ताकतवर नेताओं में से एक होंगे और उसकी वजह आपको बताते हैं। पीएम मोदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं। G7 के किसी भी राष्ट्राध्यक्ष से ज्यादा उनकी अप्रूवल रेटिंग है, जो कि 70% है और ये दुनिया में सबसे ज्यादा है। भारत की इकोनॉमी G7 के 4 देशों से आगे है और भारत इस साल दुनिया की सबसे तेज रफ्तार से बढ़ने वाली इकोनॉमी है।
Zee News.